Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ा ही कॉमन क्वेश्चंस जो मेरे पेशेंट्स हमारे को ओपीडी में पूछते हैं। सर, ये जो rhinoplasty surgery है, nose surgery है, इसकी क्या कॉस्ट है? बहुत बार फ़ोन पे भी ये क्वेश्चंस जो है अमूमन जो है पेशेंट पूछता रहता है। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूले एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस जो है आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। दोस्तों, rhinoplasty surgery, nose surgery, जैसा आप सबको पता है कि ये एक नोज रीशेपिंग जॉब है, जिसमें नोज को रीशेप और resize according to the rest of the facial profile किया जाता है, जिसमें कॉस्मेटिक भी हो सकता है, फंक्शनल भी हो सकता है और कॉस्मेटिक और फंक्शनल दोनों भी हो सकता है। नाउ दोस्तों, सीधा पेशेंट का क्वेश्चन होता है, सर हाँ मेरे को nose surgery करानी है, इसका कितना कॉस्ट होता है? दोस्तों, एक टेलीफोनिकली अगर कोई पेशेंट पूछता है तो ये बड़ा डिफ़िकल्ट है कि उसमें कितना जो है अमाउंट लगेगा, क्योंकि जो rhinoplasty surgery, जो nose surgery है, उसमें उसकी कॉस्ट जो है कुछ फैक्टर्स होते हैं जिस पे डिपेंड करती है। लाइक फर्स्ट, पहला कि किसी भी जो पेशेंट को जो rhinoplasty surgery करा रहा है वो उसका सर्जन कौन है, वो सर्जन कहाँ पे किसी कॉरपोरेट हॉस्पिटल में है कि या छोटे हॉस्पिटल में है, ठीक है। या जैसे अनदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि बेसिकली आपको जो है वो आपकी जो नोज़ की जो विकृति है वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है या टर्सरी है। That means कि आपका पहली बार की नोज़ की सर्जरी करा रहे हैं या जैसे दूसरी बार nose surgery है या दो बार पहले हो कि थर्ड टाइम जो है वो नोज़ की सर्जरी है। क्योंकि इसमें अमूमन जो है वो rhinoplasty surgery में ढाई से तीन घंटे लगते हैं, लेकिन बहुत बार जो केसेज होते हैं वो टर्सरी होते हैं, दो बार या तीन बार ऑपरेट हो चुके होते हैं और पेशेंट की बहुत कॉम्प्लेक्स डिफॉर्मिटी होती है, तो उसमें उससे ज़्यादा कई बार चार या पाँच घंटे भी लग जाते हैं, जिससे उसकी जो कॉस्ट है, जो राइनोप्लास्टी की जो है बढ़ जाती है। क्योंकि rhinoplasty surgery या कोई भी सर्जरी करते हैं तो एनास्थीसिया का मेडिकेशंस है, उस एनास्थेटिस्ट की कॉस्ट है, ओटी की कॉस्ट है, सर्जन की कॉस्ट है, वो बढ़ जाती है। बट अमूमन अगर फिर भी अगर हम India में rhinoplasty cost का जो है वो डिस्कशन करते हैं तो अमूमन ये मान के चलिए कि अच्छा जहाँ सेंटर है, अच्छा जहाँ राइनोप्लास्टी का वर्क है, वहाँ करीब एटी थाउजेंड से लेके करीब तीन या साढ़े तीन चार लाख रुपए भी अपने बड़े कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स में इसकी कॉस्ट है। बट दोस्तों, इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि how now you decide कि मेरे नोज़ में कितनी प्रॉब्लम है और मेरे को जो है मेरी जो है नोज़ की कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, मेरे को कहाँ पे उसका ट्रीटमेंट कराना है। बट दोस्तों, अपना ट्रीटमेंट और अपनी सर्जरी कराने से पहले जो भी सर्जन है उसके बारे में अच्छे से अपने को पता लगा लेना चाहिए कि जो मेरी प्रॉब्लम है वो वहाँ पे क्या सोल्व हो सकती है कि नहीं, उसमें इम्प्रूवमेंट आ सकता है कि नहीं, उसमें करेक्शन हो, हो सकता है कि नहीं। जो आपका नोज सर्जन है उसके एक्रीडेशंस देखना चाहिए, उसके प्रीवियस पेशेंट्स के टेस्टिमोनियल्स देखने चाहिए, उसको उसका जो प्रीवियस एक्सपीरियंस देखना चाहिए, और जो आपका कोई डॉक्टर है जिससे भी आपको पूछ के पता लगा सकते हो कि मेरे को इस डॉक्टर से मैं सर्जरी करा रहा हूँ, वो जो है मेरी सर्जरी के लिए उपयुक्त है कि नहीं है। सो दोस्तों, ये सारी चीज़ें हैं जो राइनोप्लास्टी की कॉस्ट डिसाइड करती हैं। So I hope this information regarding cost is useful for you and I, uh, you just uh, share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about the rhinoplasty surgery. दोस्तों, जाने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ऐसे उपयोगी वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you.